हेलो फ्रेंड्स, मैं देवेंद्र यादव स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है इन्फॉर्मेशन टेक। दोस्तों, जब हम गाड़ी CNG पे जब हम कोई गाड़ी लेते हैं या CNG में कन्वर्ट करवाते हैं तो मोस्टली ऐसा होता है कि पेट्रोल हमारी गाड़ी में काफ़ी कम होता है। मोस्टली हम गाड़ी को CNG पे ही रनिंग में रहती है हमारी, तो पेट्रोल काफ़ी कम रखते हैं। लेकिन मान के चलिए अगर ऐसा हो कि जो कि मेरे साथ हो चुका है कि आपकी गाड़ी में CNG का टैंक बिल्कुल फुल है, लेकिन आप जैसे आप कहीं जा रहे हो अचानक से आपका गाड़ी के CNG की सभी लाइटें ऑफ हो जाए, जो उसका दिखाते हैं कि कितना CNG है उसमें, और गाड़ी आपकी CNG पे बंद हो जाए और पेट्रोल आपकी गाड़ी में उतना है नहीं कि आप लंबी दूरी तक जा सकें। चलो ये तो सुबह घटना हुई तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी, कवर अप हो गया। ये प्रॉब्लम अगर मान लीजिए नाइट में हो, फैमिली साथ में हो या और कुछ दिक्कत हो तो ये प्रॉब्लम बड़ी हो सकती है। और जबकि मेरी गाड़ी में CNG है, टैंक फुल है और कहीं से कोई लीकेज भी नहीं है, तब ये कंडीशन हुई। तो आज की वीडियो में यही कवर करूंगा कि क्या वो घटना हुई थी और उस कंडीशन में इमरजेंसी सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं। एक्चुअल में हुआ ये कि एक बार मैं सुबह अपने जॉब के लिए जब निकल रहा था तो गाड़ी में पेट्रोल नॉर्मली हम कम ही रखते हैं। मतलब ये है कि नॉर्मली हमें CNG पे चलाना होता है और पेट्रोल की भी अपनी एक सेल्फ लाइफ होती है कि इतने दिन के बाद धीरे धीरे करके ना पेट्रोल ख़त्म होता है। आप ये फील करेंगे इस चीज़ को। तो नॉर्मली हम कम ही पेट्रोल रखते हैं। अब CNG फुल है, सुबह मैं बिल्कुल फुल टैंक करवा के चला हूँ और जैसे ही मैंने मुश्किल से 40 किलोमीटर 50 किलोमीटर चलाया, अचानक से गाड़ी की सभी लाइटें, जैसे कि अभी आप वीडियो में देखेंगे, सभी लाइटें चलते चलते अचानक से बंद हो जाएंगी और ना उसमें रेड लाइट जलेगी ना कुछ भी, अचानक से बंद होगा और आपका पेट्रोल पे कन्वर्ट हो जाएगा उस टाइम पे। अब अब इस सिचुएशन में क्या करें। अब मैंने जब ये चीज़ फील की तो मुझे भी आइडिया नहीं था क्या प्रॉब्लम है। मैं ये लगभग मैंने सारी चीज़ें जो मैं कर सकता था इसमें मैंने बोनट खोल के चेक किया, कहीं से कोई लीकेज भी नहीं था, टैंक में फुल है। और उसके अलावा मैंने इसके रीसेट भी करके देखा इसको, सारी चीज़ें की मैंने, प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई। उसके बाद मैं एक CNG वाले के पास गया, वहाँ पे जाके जब मैं उसके पास पहुंचा तो प्रॉब्लम ये रही कि जो मेरे वाला जो वर्जन है, अभी जो lovato का मैंने स्मार्ट वर्जन जो लगा हुआ है, वो बता रहे कि ओल्ड हो चुका है, तो अभी लेटेस्ट वर्जन चल रहा है। तो इस वाले का उनके पास केबल भी नहीं थी, तो प्रॉब्लम ये रही कंटिन्यू एक हफ्ते तक गाड़ी मैंने पेट्रोल पे ही चलाई है। फिर मैं गया वहाँ पे दोबारा किसी और के पास, उन जिनके पास केबल अवेलेबल थी, तो उन्होंने चेक किया, चेक किया तो जो अलार्म आया, अब जैसे आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं, ये अलार्म वहाँ पे शो हुआ उसमें कि ये प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम का मतलब ये है कि इंजन का जो वाटर है उसका टेम्परेचर सफिशिएंट नहीं है कि जितने पे CNG कन्वर्ट होनी चाहिए। मतलब इंजन के अंदर जो हीट है ये, या इंजन उतना हीट अप नहीं हुआ है जितने पे CNG चलनी चाहिए। तो इस वजह से वो वापस पेट्रोल पे कन्वर्ट कर रहा है कि इंजन को आप पेट्रोल पे चलाइए उसके बाद चेंज करेंगे। लेकिन ऐसा तो नहीं था, गाड़ी चालीस किलोमीटर चली हुई थी, फिर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसमें जो प्रॉब्लम निकल के आई दोस्तों वो ये थी ये आप जो देख रहे हैं ये एक्चुअल में टेम्परेचर सेंसर है। आ, ये किट में ही होता है, ये टेम्परेचर को सेंस करता है कि आपका टेम्परेचर, पानी का टेम्परेचर कितना है। तो जो आप देखेंगे इंजन के पास एक मोटा सा पाइप जाता है, उसके ऊपर इसको केबल टाई से बांध देते हैं। तो ये टाइम बिंग हार्ड होके या कुछ और अगर वाइब्रेशन ज़्यादा है वहाँ पे बिल्कुल इस हिसाब से टाइट है कि ये ये अलग वाइब्रेट हो रहा है, ये अलग वाइब्रेट हो रहा है, तो ये टूटने के चांस बढ़ जाते हैं। तो एक कोशिश करें कि ये थोड़ा सा इतना इनमें रहे मूवमेंट कि ये यहाँ से ना हिले, या फिर ये दोनों यहाँ से बिल्कुल ग्रिप रहें और फिर अगर मूवमेंट हो तो कहीं और से हो, इस हिसाब से आप उसको करवाइए। अब इसमें आप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं आपको ये पॉइंट यहाँ से टूट चुका है, एक वायर, इसमें दो वायर होते हैं। अब इस कंडीशन में हम क्या करें, अब ये हमारे पास उस टाइम पे है नहीं और ये चीज़ हमें पता भी नहीं है कि इसकी वजह से है, लेकिन मेरे साथ एक घटना हुई तब मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये रीजन हो सकता है, आप इस चीज़ को जरूर चेक करें। तो इस कंडीशन में आपको कोई ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। अब इस कंडीशन में दो चीज़ें आती हैं, उस टाइम पे ना तो आपके पास कोई शोल्डर है, ना इतना इसमें पॉइंट बचा कि हम शोल्डर इसको कर भी सके, तो क्या कर सकते हैं। तो उस टाइम पे टेम्परेरी चलाने के लिए हम ये कर सकते हैं, इसको परमानेंट हम तोड़ दें। इसको तोड़ने के बाद इसके अंदर दो वायर हैं, इन दोनों वायरों को आप निकालिए। निकालने के बाद इन दोनों वायरों को आप निकाल दीजिए। निकालने के बाद इन दोनों वायरों को छीलिए और आपस में ट्विस्ट कर दीजिए। ट्विस्ट करने के बाद उसी जगह पे इनको पाइप पे वापस लगा दीजिए। टेम्परेरी बता रहा हूँ मैं आपको, टेम्परेरी सोल्यूशन है, आप इससे अपनी गाड़ी चला सकते हैं। इसको आपस में ट्विस्ट कीजिए, छीलने के बाद, छीलने के बाद करना है, छीलने के बाद इसको ट्विस्ट कीजिए, उस पाइप पे वापस इसको लगा दीजिए, वहां पे आपका टेम्परेचर दिखाएगा, आप अपनी गाड़ी चला सकते हैं, वहां पे कुछ टाइम निकाल सकते हैं, बाद में आप चेक करवा के नया लगवा लीजिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगी ये इन्फॉर्मेशन। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। और।
दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने कीमती कमेंट्स ज़रूर दें। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।